आज मैं एक ऐसी रेसिपी लेके आई हूँ जिसे देखने के बाद बहुत सारे लोगों को बचपन की याद ताज़ा हो जाएगी, क्योंकि ये पिज्ज़ा और बर्गर के पहले की रेसिपी है जो बहुत ही आसान तरीके से बहुत ही हेल्दी होता है। जब भी घर में अगर भात बच जाए तो हम इसे बना के खा लेते थे। इसे ना ही हमें भुनने की ज़रूरत होती थी ना फ्राई करने की। बहुत ही कम मेहनत में मुश्किल से दो मिनट में ये बन के तैयार हो जाएगी। सारी चीज़ों को जब तक हम काटेंगे उतनी देर में ये बन के तैयार हो जाती है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। और फ्रेंड्स, अगर किन किन लोगों को अपने बचपन की याद ताज़ा हो गई तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं। पिज्ज़ा और बर्गर से भी टेस्टी शाम का नाश्ता बनाने के लिए यहाँ पे मैंने ले लिया है चावल। ये दिन में जो चावल बना था वो थोड़ा सा बच गया, तो उसी की मैं ये रेसिपी बनाऊंगी। इस रेसिपी के लिए एकदम ठंडे चावल लें, गर्म चावल ना लें। तो चावल को हम अच्छे से उसे मैश कर देंगे। ठंडा होने पे जम जाता है और गुठलियाँ बन जाती है, तो इसे मैश कर देना है। इसमें हम डाल देंगे एक मीडियम साइज़ का प्याज छोटे छोटे टुकड़ों में कटे हुए। साथ ही हम डाल देंगे एक चम्मच अचार का मसाला। ये आम का अचार का मसाला है, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी। अगर आप ज़्यादा चटपटा खाना पसंद करें तो आप और थोड़ा सा डाल सकते हैं। साथ ही हम इसमें डाल देंगे एक लाल मिर्ची। इसे मैंने आग पे पका लिया है और इसे तोड़ के छोटे छोटे टुकड़ों में डाल देंगे। आधा छोटा चम्मच सरसों का तेल। इस रेसिपी में आप सरसों का तेल ही मिक्स करें, बहुत टेस्टी लगेगा। अब हम इसमें डाल देते हैं नमक स्वाद अनुसार। नमक जो है अचार के मसाला में भी होता है, तो उस हिसाब से अपने टेस्ट के हिसाब से नमक डाल लें। अब हम इसे हाथों की सहायता से खूब अच्छे से मिक्स करेंगे। यहाँ पे हम चम्मच का यूज़ नहीं करेंगे, हाथ से ही हमें मिलाना है। हाथ से मिलाने से अचार का मसाला जितनी भी चीज़ें हमने इसमें मिक्स की है वो खूब अच्छे से मिक्स हो जाएगा। खूब अच्छे से हाथों से मसल मसल के इसे मिक्स कर ले। ये मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया। तो ये हमारा बिना चावल को भुने हुए हमारी शाम का नाश्ता बनके तैयार हो गया। तो इस रेसिपी को देख के किन किन को अपने बचपन की याद ताज़ा हो गई और किन किन लोगों ने ये खाया है तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं। और आपको ये रेसिपी कैसी लगी ये भी बताएं।